नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सभी पीएफ मेंबर्स को पीएफ अंडर प्रोसेस वाली प्रोब्लम का सॉलुशन बताने वाला हूं मतलब एक बार ध्यान से समझें कि आपने पीएफ ऑनलाइन कहीं से क्लेम करवा दिया पीएफ का या फिर अपने मोबाइल से घर बैटे खुद ही कर लिया लेकिन आज 10-15-20 दिना फिर एक देट दो महीने होने को आए आपका जो पीएफ का पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आया अभी भी शिरीप और प्रोसेस में ही पड़ा हुआ है जबकि क्लेम करें एक देट दो महीने हो गए स्क 100% Gen1 solution बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने पीएफ में अंडर प्रोसेस में पड़े हुए पैसे को सिरिप और सिरिप चार से पांच वर्किंग डेज में अपने बैंक अकाउंट में मंगवा पाएंगे और एक चीज और इस वीडियो में आप सभी पीएफ मेंबर वेबसाइट का जो लिंक है वह आप लोगो इसी वीडियो के डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जिस पर आप क्लिक करोगे तो आप डिरेक्ली इस वेबसाइट पर पहुच जाओगे अब मैं आप लोग को बतायता हूं कि आगे आपको क्या प्रोसेस करना है आप लो दूसरा EPS पैंसर तीसरा Employer और पाचवा अधर्स का तो आप वही किसी कंपणी में काम करते हो आपका प्रोसे तरीके से आपको भी पता है मुझे भी पता है आप एक पीएफ मेंबर तो आप लोगो सिंपली प्रोसे पीएफ मेंबर पर क्लिक करना है अप जैसी आप का balance check करते हैं यह पास book portal ठीक है तो वहाँ पर जब हम track claim status पर click करते हैं जहासे में दिखता है कि पीएफ का पैसा under process में just up side में बिल्कुल उपर मैंने टिक लगा दिया है आपको claim ID देखने को मिल जाती है अगर आपके पास claim ID है तो आपको yes करना है otherwise कोई दिक्कत नहीं आपको no करना कोई फरक नहीं पढ़ने वाला तो मैं simply यहाँ पर no पर click करता हूं आप जैसे मैंने no पर click किया तो मेरे सामने य वारा एक option खुलता है universal account number का अब बहुत से पीएप मेंबर यहाँ भी confused होता है universal account number क्या होता है तो यह simple से UAN number ही होता है बस यह उसकी full form लिखी गई है यहाँ पर तो चलिए फटा फट में यहाँ पर अपना UN number और capture code यानि security code जो नीचे मेरे image में सो हो रहा है यह दोनों ही च capture code वो दोनी चीज़े fill कर दी अब है simply नीचे का option मिलता है get details का simply आप लोगो इस पर click कर देना है अब आप जैसी इस पर click करोगे तो यहाँ पर जो page हो एक बार reload होगा यानि loading लेगा काफी time लग सकता है यहाँ पर काई बार क्योंकि जो यह page है कह सकते है यह थोड़ा server का issue र हमें यहाँ पर नीचे का option मिलता है get otp का मैं आप लोगों को important step तो बताना भूली गया कि आप लोगों को यहाँ पर एक बार detail verify कर ले रही है कि UN number आपको यह किसी और का है नाम वगयरा check कर लेना है ठीक है आप simply हमे get otp पर click कर देना है इससे यह होगा कि जो भी आपका UN से registered PF में जो registered mobile number होगा उस पर एक otp आएगा तो simply आपको otp यहाँ पर फिल कर देना है तो चलिए फटाफट में आप पर otp फिल कर देता हूं उसके बाद आप लोगों से मिलता हूं तो अब आप लोग देख सकते हूं मैंने जो otp है यहाँ पर फिल कर दिया अब मैं simply नीचे दिए हुए submit के बटन पर click कर देना है तो चलिए मैं submit पर click करता हूं आप जैसे मैंने submit पर click किया तो दुवारा है loading लेगा आप देखे जो otp मैंने सही डाला तो यहाँ आ गया otp verified successfully अगर आप गलट डालते तो not verified होता अब हमें simply okay पर click कर देना है अब आप से मेरी गुजारी से कि आपको बिल्कुल अब ध्यान से process को समझना है क्योंकि यह काफी important step है ठीक है पूरी video की यह जान है आप कह सकते हो तो आपको यहाँ पर simply personal details दालनी है जैसे आपका general mail और उस address तो मुझे अपने पीएफ जो हमारे मेंबर से सब्सक्राइबर है उन पर इतना तो भरोसा है कि वह इतनी आसान चीज़े तो खुद फिल कर लेंगे तो चलिए फटा फट में आपर जल्दी फिल कर देता हूं ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो तो अब आप लोग देख सकते हैं मैंने आप पर पूरी डिटेल्स फिल कर दी जैसे जेंडर एड्रेस वगरा मतलब विलेज पोस्ट मैंने एक्जामपल के लिए ठीक है और उसी की साथ इस्टेट अब नीचे का उप्सनल मिलता अल्टरनेट कॉंटेक नमबर अगर आपके सिंपली इसी तरह से फिल करना है अब देखिए आप सभी पीएफ मेंबर्स बिल्कुल गौर से सुनिएगा पूरा ध्यान लगा दीजिएगा ऐसा समझ यह कि मैं आपके बगल में बैठ के आपको समझा रहा हूं क्योंकि मैं ऐसा इस वक्त खुदी सोच रहा हूं कि हाँ मे चोड़ी दूसरी कंपनी चाहर कि आसे करकर बहुत सी कंपनी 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 में करते हैं तो हमें सिंप्ली आप अप आप लोग देख सकते हैं लिखा हो मैंने प्सक्राइब लगा दिया जी आपर आपको बिल्कुल गौर सेसुना ठीक है बिल्कुल ध्यान से अपना जो टू एक option मिलता है अब आप देखिए हमारा जो पी एफ है वो अंडर प्रोसेस में पड़ा हुआ है कहां से अंडर प्रोसेस में पड़ा हुआ है तो आपको सिंपली यहां पर पी एफ ओफिस से लेक्ट करना है उसके बाद ग्रीवियंस केटेगरी कि आप क्यों ग्रीवियंस सट्लमेंट पर क्लिक करना है ठीक है और उसी के साथ साथ और जी नीचे मानलीजे एडवांस किया अपने ठीक है तो यहां पर मैंने टिक लगा देख ओप्शन मिलता है नौन सेटलमेंट ऑफ पी एफ एडवांस क्लेम तो यहां पर हमारा क्या मसला है भाई हमने पूरा ही पैसा निकाला था वह दोनों के दोने ही अंडर परसर में पढ़ा हुआ है तो हम सिंपली फाइनल पीए विड्रॉल पे क्लिक करते हैं आप एक और चीज गया बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा ग्रीवियंस डिस्क्रिप्शन अब जितना अच्छा आप डिस्क्रिप्शन है ग्रीवियंस में आपको एक बार डिस्क्रिप्शन अच्छे से बताएता हूं कि डियर सर मैंने इस तारिक को अपना पीएफ अपलाई किया था फूल एंड फाइनल और आज ये बीस दिन तीस दिन एक महीने हो गया आज इतनी तारीक है मेरे गर में एमर्जंसी है किसी की सेटल करने किरपा करें रिक्वेस्ट मेरी आप से ठीक है ऐसा कुछ आपको अच्छा सा ग्रेवियंस दिस्क्रिप्शन लिख देना है तो मैं एक्जम्पल के लिए आप लोगको लिख के निखा जीता हूं एक बार तो मैंने आपर एक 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 लिएक डिस्क्रिप्शन लिखने में लगा देना है ठीक है चाहे टाइम लगा दो बेसक उसके बाद नीचे एक option मिलता है upload document का if any यह optional है आप चाहें तो अपना कह सकते हैं कि एक जो पैसा पड़ा हुआ उसका screenshot मारके आप अपर upload करें बाकि कोई दिक्कत नहीं है जरूरी नहीं है ठीक है आप मेरी तरफ सजस्ट करूं तो मैं कोई जरूरी नहीं है मत करिया इसे उसके बाद simply नीचे add पर click कर देना है ठीक है अब देखिए जैसे मेरा add पर click क्या तो loading होगा और आपको बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाना है ठीक है मैं आप लोग एक बार अच्छे से एक बार समझातों देखिए ग्रीवियंस एक तरह की सिकायत होती है जो कि आप पीएफ ऑफिस ही अपने इंप्लोयर किसी को भी लगा सकते हो अपनी कोई भी पीएफ से लिटेट प्रॉब्लम के लिए तो यहां पीएफ अंडर पसे में मैं उसके बाद आपको नीचे फिली सब्मीट पर क्लिक कर थेंकी सारी इले चेक करने के बाद सब्मीट पर क्लिक करने के बाद यह एक बार लॉडिंग होगा तो आप लोगो थोड़ा से वेट कर लेना है क्योंकि यह website है काफि कह सकते सरवर की से इंप्रॉबलम रखती है अब देखिए जैसे ही जो है वो लोडिंग हुआ अब आप लोग देख सकते हैं आप नीचे की तरफ ओफिस का पूरा एड्रेस की कहा पर आपकी जो ग्रीवियंस है वो अपलाई की गई है मतलब सिकायत लगाई गई है नाम वगरा कॉंटक्ट नमबर सब कुछ आ जाता है तो मैंने इस वीडियो में आप लोगो को बिल्कुल सरल तरीके से समझाया कि कि इस तरीके से आप अपन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शूर और कमेंट करना ना भूलें धन्याथ दोस्तों तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी अपनी मोबाइल स्क्रीन की जरी है आप सभी प्रियेप मेंबर्स को इस प्रॉब्लम का 100 परसेंट जैन्वन स्वलूशन बताया अगर अगर आपके मन में इस वीडियो से रेलेटेड या फिर इस प्रॉब्लम से रेलेटेड कोई भी कॉस्चन कोई भी डाउट किया रही हो तो आप मुझसे इसी वीडियो कमेंट बॉक्स के नीचे या फिर दिस्क्रिप्शन में में मारे इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएग दन्यवाद दोस्तों